पुरकाजी विधानसभा से विधायक अनिल कुमार को योगी मंत्रिमंडल में जगह मिल गई है। इसको लेकर लोग क्या सोचते हैं? जयंत चौधरी ने जिस तरीके से बागपत से डॉक्टर राजकुमार सांगवान को लोकसभा प्रत्याशी बनाया है, बिजनौर लोकसभा से चंदन चौहान जो गुर्जर बिरादरी से आते हैं उनको प्रत्याशी बनाया है, और योगी मंत्रिमंडल में जो अनिल कुमार हैं वो एससी बिरादरी से आते हैं, उनको जगह दिलाई है। इस पर ये लोग क्या सोचते हैं, एक एक करके इन लोगों से बात करूंगा। सर, देख रहे हैं कि जयंत चौधरी ने जिस तरीके से चुनाव को लेकर एक एक समीकरण बैठाई है, किस नजरिए से देखते हैं इसको?
देखिए, जितने भी टिकट ये दिए गए हैं इसमें सबसे ज़्यादा फ़र्क जो है डॉक्टर राजकुमार सांगवान को जो टिकट दिया गया है उससे फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वही अकेले एक नेता ऐसे हैं कि जो पिछले 30-40 साल से इतनी मेहनत कर रहे हैं जिन्हें पहली बार टिकट दिया गया है।
हम्म, हम्म,
और इस बारे में मेरा सिर्फ यही कहना है, अब सांगवान जी को टिकट मिलने के बाद और निश्चित रूप से वो सांसद बनेंगे और वो एक राजनीति के नए युग की शुरुआत होगी।
हम्म।
जैसी राजनीति आपने केवल सोची है या जिसका सपना देखा है, अब वो राजनीति आपको उनके सांसद बनने के बाद देखने को मिलेगी।
योगी मंत्रिमंडल में जैसे आप देख रहे हैं कि अनिल कुमार को जगह दे दी गई है, पूरा एक समीकरण बैठाया है, लग रहा है कि पश्चिम में माहौल बदलेगा,
जातीय समीकरण बनेगा, ये समीकरण बनेगा ये।
जातीय समीकरण
हाँ सर, क्या आप बता
जैसा आपने कहा अभी कि सारी जातियों को लेके जयंत चौधरी जी चल रहे हैं, उस हिसाब से ये सारे डिसीजन बहुत अच्छे हैं। अनिल कुमार जी का डिसीजन, अपने नेताजी जो अपने राजकुमार सांगवान जी हैं या चौहान को बिजनौर से देना, तो ये अब ये पॉलिटिक्स ऐसी चली है जो यहाँ चल रही है उसे समझे हैं जयंत चौधरी और उसके हिसाब से उन्होंने ये सारा समीकरण बैठाया है और इसका अल्टीमेट फ़ायदा हम सभी लोगों को होगा, क्योंकि अच्छे लोग राजनीति में आ रहे हैं।
हम्म,
जैसा कि सर ने बताया कि जो अपने सांगवान साहब हैं, ऐसे राजनीतिज्ञ अब नहीं है, तो ऐसे लोगों की ज़रूरत है।
हम्म।
और बहुत बड़ा मैसेज है, बहुत बड़ा मैसेज है।
बड़ा मैसेज दिया जयंत चौधरी
और इसमें सभी, जहाँ तक जात बिरादरी की बात है, सभी जात जयंत चौधरी के साथ आएंगे।
साथ आएंगे। सर, आपको क्या लग रहा है, इन दोनों की बातें तो सुन ली कि भाई जयंत चौधरी अब चीजें समझ चुके हैं।
समझ चुके हैं, मैं इनकी सबकी बातों से सहमत हूँ और एक बहुत अच्छा डिसीजन हुआ और ख़ासकर सांगवान जी का टिकट जो डिक्लेयर हुआ है उससे तो ये समझ लो कि पहली बात तो उनका रिजल्ट ही कल आ गया और दूसरा थोड़े बहुत जो लोग नाराज़ हुए थे जयंत जी के जाने से है कि भाई बीजेपी में चले गए, आज वो लोग भी खुश हैं और वो सब समर्थन में एक दूसरे मतलब एक साथ आ गए हैं सब लोग।
अच्छा, जिस तरीके से देखा जाए भाई गुर्जर बिरादरी से आते हैं, संजय चौहान उनको बिजनौर कर दिया, डॉक्टर राजकुमार सांगवान को बागपत है, जो अनिल कुमार है उनको मंत्रिमंडल में जगह दे दी गई, तो सबको खुश करने की कोशिश है।
तो सबको खुश करने की है और एक बहुत अच्छा इन्होंने माहौल बनाया है और बहुत अच्छा रहेगा आगे।
इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा रहेगा।
अच्छा सर, जैसे आपने कहा कि अब जयंत समझ गए हैं, आपको लग रहा है कि परिपक्वता आ गई है और वो वक्त के साथ आती है?
बिल्कुल परिपक्वता आ गई है और मैं कहूँगा कि जो चौधरी चरण सिंह जी में परिपक्वता थी वो अब जयंत में आनी शुरू हो गई है।
हम्म।
और ये आगे ये हमें जो बड़े चौधरी साहब चौधरी चरण सिंह जी जिस तरह से सारा समीकरण बैठाते थे, मुझे ऐसा लग रहा है ये उस तरफ बढ़ रहे हैं और ये धीरे धीरे सारा जनमत संग्रह करके और हमें अच्छी लीडरशिप देंगे।
हम्म। अच्छा, एक अच्छी लीडरशिप की बात कर रहे हैं सर, आपको क्या लग रहा है इसके पीछे जयंत की जो सोच है कि पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में समीकरण ऐसे बैठाए हैं कि कोई ये ना कह सके कि हमें तवज्जो नहीं दी मंत्रिमंडल में, या हमें टिकट नहीं दिया, या ऐसे टिकट नहीं दिया?
नहीं, उन्होंने सब जातियों को जोड़ के चलने की कोशिश की है और एक बहुत अच्छा स्टेप है उनकी राजनीति में भविष्य के लिए बहुत अच्छी चीज़ है।
हम्म। हम्म।
सब बिरादरियां साथ जुड़ के चलेंगी।
हम्म।
जैसे हरिजन के बारे में कहा जाता था कि लोकदल के साथ हरिजन नहीं है, तो मंत्रिमंडल में स्थान देकर उन्होंने साबित कर दिया कि नहीं, हरिजन के साथ है हमारे।
हम्म, हम्म। अच्छा, अनिल कुमार का आप जिक्र कर रहे हैं कि ये सोच है, कितना लाभ मिलेगा और सीटों की बात कर लें?
ये सोच है उनकी। सभी पे लाभ मिलेगा, क्योंकि पश्चिम से मेरे ख्याल से पहले ही ऐस-, ऐसे मंत्री बने हैं जो एससी बिरादरी से आते हैं, तो इसका सभी जगह फ़ायदा मिलेगा, सभी वोटों में मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो सबसे पुराने राजनीतिक नेता राजकुमार सांगवान है, उसके टिकट देने से तो उन्होंने अल्टीमेट ही काम कर दिया।
हम्म, हम्म। अच्छा, इसका मतलब सब लोगों से मैं बात कर रहा हूँ भाई, मेरठ की मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त मेरठ में हूँ, लेकिन बागपत का टिकट गया है और सब लोग डॉक्टर राजकुमार सांगवान की, तो क्या आप लोग भी चाहते थे कि उनको टिकट मिल जाए?
पूरा पश्चिम उत्तर प्रदेश उनके साथ था।
हम्म।
युवा नेता चालीस साल से संघर्ष कर रहे थे वो, तो पूरा पश्चिम उत्तर प्रदेश उनके साथ था।
हम्म।
हर एक आदमी खुश है, हर एक जन, जितनी बिरादरी है सब खुश है और सभी लोग जाके चुनाव लड़ाएंगे, बहुत भारी बहुमत से जीत, जीत चुके हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, आप लोगों की बात से तो ऐसा लग रहा है कि मंत्रिमंडल में भले किसी को जगह मिली हो, लेकिन डॉक्टर राजकुमार सांगवान के टिकट को लेकर ज्यादा खुश हैं आप।
निश्चित, क्योंकि वो हमारे लोकल, हमारे बीच के हैं और बिरादरी का समीकरण देखा जाए तो ये भी अच्छा स्टेप उठाया उन्होंने कि उनको मंत्री बनाया, सब जातियों को जोड़ के चलने की कोशिश की है।
हम्म। हम्म। अच्छा, जैसे कई लोगों के मंत्रिमंडल में नाम चल रहे थे, आपको लग रहा है कि ये फैसला सही है जयंत का?
चुनाव को राजनीति को देखते हुए तो सही है, इंडिविजुअल ना जाए तो चुन-, राजनीतिक चुनाव को देखते हुए तो अच्छा फैसला है।
हम्म। सही है। संदीप जी, आप बता दीजिए, इन सब लोगों की आप बात सुने, सबकी अलग अलग बात है, आपको क्या लग रहा है?
सांगवान जी का टिकट देगा बहुत अच्छा करा जयंत चौधरी ने, और जयंत चौधरी का बड़ा सुलझा हुआ डिसीजन है ये, और इससे सब खुश है बहुत ज़्यादा, क्योंकि सांगवान जी बहुत पुराने टाइम से, जब मैं यहाँ बच्चा था अट्ठारह साल का जब आया था, तो जब से जो वे प्रयास कर रहे हैं बहुत पुराने टाइम से, सांगवान जी के साथ सबका साथ है और जी सब उनमें एक साथ मिलकर चुनाव जिताएंगे, बहुत भारी मतों से चुनाव जीतेंगे।
हम्म। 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 अच्छा, मुजफ्फरनगर की जिस पुरकाजी से आ, आ रहा हूँ आपके पास, हाँ सर आप बताएं क्या कहना चाह रहे हैं आप?
वेस्टर्न यूपी का मिनी चीफ मिनिस्टर मान के चलिए राजकुमार सांगवान को, आगे के लिए।
अच्छा।
जी हाँ, बस देखते रहिए आप, सारी
अच्छा, अभी घोषणा कर दी है सर आपने? हम्म
बिरादरी का बहुत बड़ा
सीटों पे उनका सर जाएगा, खाली बागपत पर नहीं, जितनी भी नेबरिंग जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं।
हम्म। सर बड़ी बात कह रहे हैं ये तो।
हाँ नहीं, बात तो बड़ी है पर सही है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उनकी लीडरशिप में ये खासियत है।
हम्म
देखिए जयंत जी तो है ही नेता, पर राजकुमार सांगवान पब्लिक के नेता हैं, बिल्कुल जमीन के नेता हैं।
हम्म।
हम सभी लोग सन सन अस्सी इक्यासी से उन्हें जानते हैं और जब से वो स्टूडेंट थे और आज तक सब सब लोग जानते हैं और उन्होंने बिल्कुल कंटिन्यूअस काम करा है।
भैया सर इनकी बात सुन ली, आपकी बात के बिना बात अधूरी रह जाएगी। क्या लग रहा है जो जयंत चौधरी ने समीकरण बैठाए हैं पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में, जाट, गुर्जर, एससी?
समीकरण बहुत अच्छे बिठाए हैं और एक सच्चे कार्यकर्ता को टिकट देकर उन्होंने अपना हक अदा कर दिया है।
हम्म
तो हम जयंत चौधरी जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और सांगवान जी निश्चय ही रूप से बहुत भारी मतों से विजय प्राप्त करेंगे।
हम्म विजय प्राप्त किया। अच्छा सर, मैं फिर वो घूम कर आया तो जैसे सर ने एक बात कही, अभी वही वाली पुरकाजी पहुंच जाता हूँ। मंत्रिमंडल में बहुत लोगों के नाम थे, लेकिन अनिल कुमार का नाम फाइनल हुआ, चर्चाएं शुरू हो गई थी कल की भी अनिल कुमार बनेंगे।
नहीं देखो वो बात सही है ना कि अगर इंडिविजुअल ना देखा जाए तो डिसीजन सारे बहुत अच्छे हैं कि जहाँ भी देखा देखो हर आदमी जातिकरण जो जाति का जो समीकरण बैठाया बहुत अच्छा बैठाया है। इंडिविजुअल इसको ना लेके जाए, राजनीति के हिसाब से बहुत अच्छा डिसीजन है उनका।
हम्म, क्या कुछ ऐसा था कि बीजेपी के साथ जाने से जयंत चौधरी के लोगों में नाराजगी थी, कि अब भी है?
कुछ थोड़ी बहुत नाराज़गी थी, लेकिन सांगवान जी को जो टिकट इन्होंने दिया है ये देख के जो नाराज़गी थी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है।
हम्म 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 हाँ,
आज हमने देखा, मेरी हालांकि सीट वहीं पड़ती है, मेरी वोट भी वहीं पे है, तो गांव से जो आज पता लगा मुझे अपने वहाँ से, तो यही पता लगा है कि जो लोग नाराज़ थे वे सारे के सारे साथ में आ गए हैं।
हम्म। सारे साथ में आ गए। अच्छा सर एक बात बता दीजिए मुझे, ये कह रहे हैं कुछ लोग नाराज थे लेकिन सब लोग साथ आ गए, आप इधर फेस कर लीजिए सर, इधर पर।
हाँ, ऐसा लग रहा था कि आरएलडी के बीजेपी में मिलने से शायद कुछ जाट नाराज़ हैं, लेकिन सांगवान जी के आने से वो फैक्टर जो है पूरा नल, नल हो गया, उसमें ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म। अच्छा सर, ये बड़ी बात नहीं है कि चौधरी चरण सिंह जी बागपत से चुनाव लड़े, चौधरी अजीत सिंह बागपत से चुनाव लड़े, एक कह सकते हैं कि सियासत की और विरासत की सीट है और वो एक आम नेता को दे देना, कितना बड़ा इसे फैसला मानते हैं?
अभी मैं अभी मैंने आपको उसका जवाब दे चुका हूँ ना, ये आने वाले टाइम के मिनी चीफ मिनिस्टर की सीट है, इससे राजकुमार सांगवान चुनाव लड़ रहे हैं और ये बात साबित हो जाएगी।
हाँ, हाँ। अच्छा सर, ये बात साबित हो जाएगी, आप आगे जाइए, क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल सही कह रहे हैं, उनके चालीस साल का संघर्ष है, वो आम नेता नहीं है, वो स्टूडेंट नेता से आए हैं, आम नेता नहीं है।
हम्म,
तो ऐसे वैसे लोकल आदमी को टिकट नहीं दिया गया, बड़े मजबूत आदमी को टिकट दिया गया।
हाँ, पुरकाजी से भी निशाना साधा पश्चिम में कि मैं ये कर सकता हूँ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सब बिरादरी को साथ लेने की कोशिश की है और ये अच्छा स्टेप है।
अच्छा डिसीजन है।
बहुत सुंदर डिसीजन है, सभी खुश है।
सांगवान जी का जन्मदिन मनाना है, यही बता दीजिए ना।
और मैं उनकी विधानसभा का एक छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, हमारे यहाँ थोड़ी सी जो नाराजगी थी वह भी सब दूर होगी सांगवान जी का टिकट मिलने से। सब बिल्कुल सांगवान जी के साथ है।
हम्म। सर?
हाँ बिल्कुल साथ हैं और सांगवान जी के पहले से ही साथ हैं, चालीस साल से साथ हैं और अब ये मौका मिला है कि साथ दिखाने का हमें।
हम्म। अच्छा सर, जैसे अनिल कुमार को बनाया है, पुरकाजी से विधायक हैं, कई बार विधायक रहे हैं वो तीन बार, और सही है उनको मंत्री बनाना है, कोई और होना चाहिए था?
नहीं नहीं, वो जो डिसीजन लिया बिल्कुल ठीक लिया और ये अच्छी राजनीति की पहचान है। उन्होंने।
अच्छी राजनीति की पहचान है, सही डिसीजन है सर, सही डिसीजन है,
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया डिसीजन है।
बहुत संतुष्ट डिसीजन है, बहुत बढ़िया डिसीजन लिया जयंत चौधरी।
अच्छा डिसीजन है सर।
मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि एक नए युग की शुरुआत है, वो राजनीति देखेंगे जो आज तक आप लोगों ने केवल सोची है, देखी नहीं है।
सर कौन सी राजनीति की बात कर रहे हैं कि कभी देखी नहीं है, सोची नहीं है?
ये सब बिरादरियों को साथ लेके चलने की बात है और
करप्शन फ्री।
ये सर ऐसा है
करप्शन फ्री और।
जी जी।
इसमें जो ये पीडीए पीडीए गा रहे हैं सब लोग वहाँ कि पीडीए है फलाना, असली चौधरी जयंत ने ये दिखाया है अपना टिकट देके कि सामाजिक संगठन, सामाजिक जो बना जाता है वो किस तरह बनाया जाता है।
हाँ। हाँ।
ये जो कह रहे हैं ना कि मैं पीडीए को लेके चल रहा हूँ, कोई किसी को लेके चल रहा है, कोई किसी कास्ट को लेके, नहीं पीडीए नहीं कह सकते हम, इनमें सभी जातियाँ हैं और वे सबके सब जातियों को लेके चले हैं और ये उनका बहुत अच्छा डिसीजन है, एक समाज को जोड़ने वाला डिसीजन।
हाँ। अच्छा, जयंत का पीडीए है ये। हाँ। बस सर, सर, सर रुक जाओ। बहुत अच्छा डिसीजन, समाज को जोड़ने वाला डिसीजन है। देखिए तमाम लोगों की बातें आपने सुनी है कि जयंत चौधरी ने जिस तरीके से फैसले लिए हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से समीकरणों को बैठाने का काम किया है, ये तमाम लोग ऐसे हैं कि जो कह रहे हैं कि हल्की बहुत नाराजगी थी, लेकिन जयंत के फैसले के बाद वो नाराजगी दूर हो गई है। और जिस तरीके से जयंत चौधरी ने फैसले लिए हैं तो लोग ये भी कह रहे हैं कि चौधरी चरण सिंह जी जिस तरह की सियासत करते थे, अब जयंत उसी रास्ते पे चल निकले हैं। Sanuj Sharma, ABP news, Meerut.